Joseph English medium school Vijaypur. Digital learning में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। पाठ दो, अध्यापक और विद्यार्थी। अध्यापक, टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में ये जो लेसन है, इसमें जो है प्रश्नोत्तर हो रहे हैं, जिसमें किस प्रकार जो है अध्यापक जो है अपने विद्यार्थी से प्रश्न पूछते हैं और विद्यार्थी कितनी सरलता से उनके आंसर देते हैं, उनके उत्तर देते हैं। तो शुरू करते हैं अपना लेसन जिसका नाम है अध्यापक और विद्यार्थी। इस पाठ में अध्यापक और विद्यार्थी के बीच प्रश्नोत्तर चलता है। सरल वाक्यों में चलने वाला यह सवाल जवाब कुशल संवाद का एक नमूना है। बच्चों, जब कोई भी टीचर जो है आपसे कुछ पूछते हैं तो आप उनके क्या देते हो, उनको अच्छे से आंसर देते हो, उनका उत्तर देते हो। तो ये जो है किसके बीच में चल रहा है? गुरु और शिष्य के बीच, अध्यापक और जो है विद्यार्थी के बीच में ये जो है वार्तालाप चल रही है। तो इसको जो है सरल भाषा में क्या बोला जाता है? एक जो है कुशल संवाद का एक नमूना कहा जाता है। अब विद्यार्थी क्या है? विद्यार्थी क्या बोलते हैं? विद्यार्थी नमस्ते गुरुजी। जब बच्चों हम भी जब स्कूल में आप जब हमारे साथ स्कूल में रहते हो और टीचर जो है क्लास में जब प्रवेश करती है, एंटर करती है, तो आप सभी बच्चे भी खड़े होकर कैसे अपने टीचर्स को रिस्पेक्ट देते हो? आप भी बोलते हो ना गुड मॉर्निंग टीचर या गुड मॉर्निंग सर। तो ऐसे ही इसमें विद्यार्थी ने क्या कहा है? नमस्ते गुरुजी। अध्यापक नमस्कार, तुम्हारा नाम क्या है? अब अध्यापक ने क्या बोला, टीचर ने क्या बोला आगे से? नमस्कार। और क्या पूछते हैं? जो ये तीन बच्चे जो खड़े हुए हैं, इन्होंने जो है उसमें से एक बच्चे ने जब अध्यापक को कहा गुरुजी नमस्ते, तो अध्यापक ने आगे से क्या बोला? नमस्कार। और कितने प्यार से बोला कि तुम्हारा नाम क्या है।
विद्यार्थी, मेरा नाम रमेश है, यह मेरी बहन है। अब विद्यार्थी ने क्या बोला, जो उसके साथ कौन खड़ा हुआ था, उसकी बहन भी खड़ी हुई थी, तो उसके बारे में भी वो अपने गुरु को बताते हैं, अध्यापक को बताते हैं कि ये मेरी बहन है। अध्यापक, रमेश तुम्हारी बहन का नाम क्या है? अब अध्यापक ने क्या बोला, क्या पूछा जो है रमेश से कि तुम्हारी बहन का नाम क्या है? आगे आगे देखिए। रमेश, मेरी बहन का नाम राधा है। आगे से रमेश ने कितना अच्छे से उत्तर दिया कि मेरी बहन का नाम राधा है। अध्यापक, राधा तुम कहाँ पढ़ती हो? अब अध्यापक क्या पूछ रहे हैं, अब राधा से उत्तर, अब राधा से प्रश्न पूछ रहे हैं। रमेश से हो गया, अब किसके पास आए? राधा के पास। अब राधा से क्या पूछा कि तुम कहाँ पढ़ती हो? राधा, मैं सरकारी स्कूल में पढ़ती हूँ। सरकारी स्कूल कौन सा होता है? गवर्नमेंट स्कूल को बोलते हैं हम सरकारी स्कूल। तो राधा क्या बोलती है? मैं सरकारी स्कूल में पढ़ती हूँ। अध्यापक, यह तुम्हारा भाई है क्या रमेश? अब उसके साथ एक और जो लड़का खड़ा था, अब अध्यापक ने क्या पूछा रमेश से कि ये जो तुम्हारे साथ खड़ा है ये तुम्हारा भाई है क्या? रमेश, हाँ ये मेरे बड़े भाई हैं। आगे से रमेश ने क्या बोला कि हाँ ये मेरे बड़े भाई हैं। अध्यापक, क्या नाम है इसका? अब अध्यापक ने फिर फिर क्वेश्चन किया ना, क्या बोला अध्यापक ने, क्या नाम है इसका? रमेश, इसका नाम सुहास है। अब फिर से जो है प्रश्न किससे किया था, दोबारा से रमेश से ही पूछा था कि ये क्या तुम्हारे बड़े भाई हैं? फिर रमेश क्या बोलता है, हाँ ये मेरे बड़े भाई हैं और इनका नाम क्या है? इनका नाम सुहास है। अध्यापक, तुम्हारे पिताजी क्या काम करते हैं? अब अध्यापक ने क्या कहा, अब टीचर क्या पूछते हैं, जब भाई बहन का पूछने के बाद अध्यापक अब क्या पूछते हैं उनसे कि तुम्हारे पापा, तुम्हारे पिताजी क्या काम करते हैं?
रमेश, मेरे पिताजी वकील हैं। रमेश से क्या पूछा? रमेश ने आगे से क्या जवाब दिया कि मेरे पिताजी वकील हैं। अध्यापक, क्या वे इसी शहर में रहते हैं? अब अध्यापक ने आगे से क्या पूछा कि तुम्हारे पापा जो है इसी शहर में रहते हैं क्या? रमेश, जी हाँ, वे इसी शहर में रहते हैं। गुरुजी, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ? अब रमेश ने जब इतना क्वेश्चन जो है, जो अध्यापक पूछ रहे थे विद्यार्थी से, तो अब क्या हुआ, विद्यार्थी जो है एकदम जो है उनके साथ एकदम नरम हो गया। अब क्या पूछता है, अब रमेश क्या पूछता है अपने सर से, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ? अध्यापक, हाँ अवश्य, मेरा नाम पवन कुमार है। रमेश, तुम्हारा घर कहाँ है? अब जो है इतनी अच्छी जब दोस्ती हो गई तो उसके बाद क्या बोलते हैं अध्यापक, क्या बोलते हैं? हाँ मेरे अवश्य पूछो, ज़रूर, अवश्य मीन्स ज़रूर पूछिए आप। कि और फिर आगे से अध्यापक क्या बोलते हैं, उनको अपना नाम बताते हैं, हाँ मेरा नाम पवन कुमार है। और तुम्हारा अब अब आगे से क्या बोला अध्यापक ने, अब तुम्हारा घर कहाँ है? रमेश, हमारा घर विजयनगर में है, आपका घर कहाँ है गुरुजी? जब रमेश ने पूछ, जब रमेश से पूछा कि तुम कहाँ रहते हो, आपका घर कहाँ है, तो उसने क्या बोला कि मेरा घर तो विजयनगर में है। फिर रमेश क्या बोलता है गुरुजी को, अब आपका घर कहाँ है? तो क्या बोलते हैं आगे से गुरुजी, अध्यापक, मेरा घर भी विजयनगर में है, तुम कभी मेरे घर आना बेटा। अब अध्यापक कितने अच्छे से बोलते हैं कि मेरा घर भी तो विजयनगर में ही है, तुम कभी मेरे घर में आना बेटा। उनको कितने प्यार से बेटा कह के गुरुजी ने बोला। रमेश, हाँ गुरुजी ज़रूर आऊँगा। रमेश आगे से क्या बोलता है गुरुजी को कि हाँ मैं आपके घर ज़रूर आऊँगा। अध्यापक, अच्छा चलो देर हो रही है। अब इतने जब प्रश्न और उत्तर चल रहे थे, जो वार्तालाप चल रही थी गुरु और विद्यार्थी के बीच में, अध्यापक और विद्यार्थी के बीच में, तो उसके बाद क्या बोला है अध्यापक ने, अच्छा चलो अब क्या हो रही है, देर हो गई है, रमेश, धन्यवाद गुरुजी, नमस्ते। जब इतनी सारी वार्तालाप के बाद जब गुरुजी ने कहा अच्छा चलो देर हो रही है, तो उसके बाद रमेश ने क्या किया गुरुजी को? धन्यवाद किया और क्या बोला? गुरुजी नमस्ते। कितने अच्छे तरीके से रिस्पेक्टफुली जो है उसने अपने गुरु के जो है सारे प्रश्नों के उत्तर के जवाब दिए। तो आप सबको के पता चला कि अध्यापक और गुरु के जो संवाद होते हैं उसको हम किस तरह से करने चाहिए। Stay home and stay safe. Thank you children.